Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, MCC व state quota counseling के दौरान डिपॉजिट सिक्योरिटी मनी का रिफंड कब मिलेगा, ये कौन-कौन से कैंडिडेट को मिलेगा, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले MCC के रिफंड की बात कर लेते हैं। तो MCC द्वारा की गई mbbs course की counseling 29 दिसंबर 22 को खत्म हो चुकी थी और bds की counseling 14 जनवरी 23 को खत्म हो जाएगी। रिफंड के लिए MCC द्वारा एक महीने का समय लिया जाता है, मतलब mbbs admission की लास्ट डेट के 40 डेज और bds admission की लास्ट डेट के 25 डेज बाद रिफंड आ जाता है। फाइनली ये रिफंड टेंथ फरवरी 23 को स्टार्ट हो जाएगा और 20 फरवरी 23 तक सभी एलिजिबल कैंडिडेट का रिफंड आ जाएगा। 5 फरवरी 2023 के नियर बाई रिफंड के रिगार्डिंग MCC द्वारा नोटिस डाल दिए जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। अब इस रिफंड के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं? जैसा कि आपको पता है, MCC द्वारा government कॉलेज के लिए यूआर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए टेन थाउजेंड रुपीज डिपॉजिट हुए थे और एससी एसटी ओबीसी के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज और डीम्ड के लिए दो लाख रुपीज सिक्योरिटी मनी के रूप में डिपॉजिट किए गए थे। तो इस रिफंड के लिए वो सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने MCC द्वारा conducted first round, second round, mop up round और स्ट्रे राउंड में ज्वाइन कर लिया है। उन सभी कैंडिडेट्स की सिक्योरिटी मनी वापस आ जाएगी। जिन कैंडिडेट्स को MCC counseling के दौरान कोई भी seat अलॉट नहीं हुई, first round को छोड़ करके, second round, mop up round, stray vacancy round, किसी में भी seat अलॉट नहीं हुई, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो उन सभी कैंडिडेट को सिक्योरिटी मनी वापस मिल जाएगी। वो सारे कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। ऐसे कैंडिडेट जिनको MCC के first round में seat अलॉट हो गई थी, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, उनको भी ये सिक्योरिटी मनी रिफंड होगी क्योंकि first round फ्री एग्जिट है। अब इसके लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल नहीं हैं? तो जिन कैंडिडेट को MCC के second round, mop up round और stray vacancy round में seat अलॉट हो गई थी और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो उन सभी कैंडिडेट्स की सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो गई, उनको कोई रिफंड नहीं मिलेगा। अब ये रिफंड कौन से अकाउंट में आएगा? तो वो जिस अकाउंट से आपने पे किया था उसी अकाउंट में ये रिफंड वापस आएगा। अगर किसी कैंडिडेट ने कार्ड से या यूपीआई से पेमेंट किया है तो जिस बैंक अकाउंट से कार्ड या यूपीआई जुड़ा हुआ है उसी बैंक अकाउंट में आपका रिफंड वापस आ जाएगा।
अब बात करें स्टेट counseling के रिफंड के बारे में, तो ये अलग-अलग स्टेट के रिफंड के अलग-अलग रूल्स हैं, लेकिन जनरली हर एक स्टेट में counseling की लास्ट डेट ओवर होने के 16 डेज के अंदर अंदर ये सिक्योरिटी मनी वापस आ जाती है। तो स्टेट की जो सिक्योरिटी मनी है वो भी, अ, 5 से लेके 10 मार्च तक सभी कैंडिडेट्स की उनके अकाउंट में आ जाएगी। तो ये सिक्योरिटी मनी के बारे में वीडियो था, क्योंकि हर एक स्टूडेंट को अभी admission होने के बाद यही रहता है कि हमारी सिक्योरिटी मनी कब आएगी। तो मैंने ये प्रीवियस ईयर के रिकॉर्ड के आधार पर ये बताया है और यही डेट एग्जैक्ट रहने की पॉसिबिलिटी है। तो ये जानकारी थी रिफंड के बारे में। जैसे ही रिफंड इनिशिएट होगा, इसके बारे में नोटिस आएगा, तो मैं आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा। आप अपना अकाउंट चेक कर लेना, आपके अकाउंट में रिफंड आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता है तो फिर आगे आपको फर्दर प्रोसेस बताएंगे कि आपको क्या करना है। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।